Good morning to everyone. तो बच्चे, पंजाबी में उस दिन हमने कहानी की थी लालची कुत्ता, तो आज हम हिंदी में करेंगे कहानी लालची कुत्ता। ठीक है, मैंने इसको रीड किया है, मैं आपको रीड करके बताती हूँ। सॉरी, राइट किया है, रीड करके बताती हूँ कि कैसे आपने राइट करने हैं, कैसे इनको पढ़ना है, तो बाद में मुझे आपने सेंड करना है। फर्स्ट नंबर, एक कुत्ता था। नंबर टू, वह बड़ा लालची था। नंबर थ्री, एक दिन वह रोटी का टुकड़ा लेकर पुल से नदी पार कर रहा था। नंबर फोर, उसने पानी में अपनी परछाई देखी। नंबर फाइव, उसने अपनी परछाई को दूसरा कुत्ता समझा। नंबर सिक्स, कुत्ते ने परछाई कुत्ते के मुंह से रोटी छीननी चाही। ਇਹਦਾ ਕੀ मीनिंग है कि उन उस कुत्ते ने दूसरे कुत्ते से रोटी छीननी चाहिए, उसकी परछाई को उसने कुत्ता समझ लिया था ना। नंबर सेवन, वह रोटी छीनने भौंकते हुए नदी में कूद पड़ा। छीनने के लिए, वह रोटी छीनने के लिए, जहाँ पर के लिए भी आएगा, भौंकते हुए नदी में कूद पड़ा। नंबर एट, कुत्ते के मुंह से रोटी का टुकड़ा पानी में गिरा। जो उसका खुद का टुकड़ा था वो भी पानी में गिर गया। नंबर नाइन, कुत्ता रोटी का टुकड़ा खोकर बहुत पछताया। जो उसका टुकड़ा था वो पानी में गिर गया तो बाद में वो पछताने लगा। सीख, जिसे हम शिक्षा कहते हैं, कि इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? लालच का फल बहुत बुरा होता है, इसलिए बेटा हमें लालच नहीं करना चाहिए, जो हमारे पास है उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। ओके।